दिल्ली में यमुना अपने पूरे उफान पर। तस्वीरें बयां करने के लिए काफी है कि जो यमुना कुछ दिनों पहले तक पानी के लिए तरस रही थी, वहां पर जिस तरीके से वेग है इस समय पानी का, और साथ ही साथ ये जलकुंभी के जो पौधे साथ में चल रहे हैं, ये बता रहे हैं कि किस तरीके से दिल्ली के निचले इलाकों में बाढ़ का खतरा हो गया है। लगभग लगभग खतरे के निशान के आसपास यमुना इस वक्त बह रही है। 205.33 मीटर खतरे का निशान है, लगभग 205.25 मीटर के आसपास इस समय यमुना। और ये आईटीओ ब्रिज से यमुना की तस्वीर दिखाने के लिए कि किस तरीके से अचानक जो जल स्तर है वो बढ़ता हुआ, जो पिलर हैं जो यमुना के ब्रिज के नीचे के हैं वो भी लबालब डूबे हुए इस वक्त नजर आ रहे हैं। खासतौर पर जो खतरा है वो निचले इलाकों के लिए है। जैसे अगर हम बात करें तो वजीराबाद, साथ ही साथ गढ़ी मांडू, उस्मानपुर, यमुना खादर, इसके अलावा आईटीओ के आगे चिल्ला और साथ ही साथ सरिता विहार, ओखला जैसे इलाकों में मुश्किलें बढ़ सकती हैं। चेतावनी का स्तर दिल्ली में 204.50 मीटर है, जो कि देर शाम ही यमुना ने पार कर लिया था। अब जो पानी है ये उत्तर प्रदेश की तरफ बढ़ता चला जा रहा है, तो आगे जो मथुरा, आगरा जैसे शहर है वहां पर भी इसका खतरा बन सकता है। लेकिन फिलहाल दिल्ली के लिए और दिल्ली के निचले इलाकों के लिए ये मुश्किल कि यमुना में जल स्तर बढ़ा है, और इसका सिर्फ वजह ये नहीं है कि 1,60,000 क्यूसेक पानी हथिनी कुंड बैराज से छोड़ा गया है, बल्कि जो यमुना के इलाके हैं जिसको कैचमेंट एरिया कहा जाता है, वहां भी लगातार बारिश हो रही है, जिसमें दिल्ली और हरियाणा के इलाके शामिल हैं। उसकी वजह से भी जल स्तर लगातार बढ़ता हुआ। कैमरामैन रितेश मिश्रा के साथ कुमार कुणाल, दिल्ली, Aaj Tak.